सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Study for Dreams को और स्टडी से रिलेटेड सबसे अच्छी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें।
जैन दोस्तों, बात करने वाले हैं SSC GD कांस्टेबल 2019 के बारे में। यहाँ पे एक बड़ी इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही है कि जो आपकी शारीरिक दक्षता यानी फिजिकल के जो एडमिट कार्ड है और जो आपकी शारीरिक दक्षता करा करवाई जानी है वो किस तिथि को करवाई जाएगी, तो इससे रिलेटेड पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मैं आप सभी को बता रहा हूँ। तो देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि SSC GD कांस्टेबल 2018 के जो शारीरिक दक्षता की तिथि है वो लगभग तय है और जल्द आपके जो प्रवेश पत्र होंगे, एडमिट कार्ड होंगे, वो जारी कर दिए जाएंगे। इसमें सबसे बड़ी इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही है, जितने बार लोगों ने रिप्रेजेंटेशन दी थी एसएससी को, तो एसएससी की तरफ से उनका निस्तारण किया जा रहा है। जैसे ही उनका निस्तारण कर लिया जाएगा, क्योंकि आप सभी को पता है उसके निस्तारण के लिए जो बोला गया था, बोला गया था कि आप 31 जुलाई तक उसके लिए रिप्रेजेंटेशन दे सकते हैं। अगर किसी भी प्रकार की आपको कोई भी दिक्कत है तो आप 31 जुलाई तक रिप्रेजेंटेशन दे सकते हैं और काफ़ी रिप्रेजेंटेशन उनके पास पहुंची है और उनका बहुत ही अच्छी तरीके से निस्तारण किया जा रहा है कि कोई भी मिसमैच या कोई भी गलती ना हुई हो। उसके तुरंत बाद आप सभी को पता है एसएससी जीडी के द्वारा पहले ही बोल दिया गया है एसएससी की तरफ से कि आपका जो फिजिकल है 1 अगस्त से स्टार्ट करवाया जा सकता है और वो सीआरपीएफ की तरफ से भी शेड्यूल जारी कर दिया गया था कि अगस्त सितंबर में आपका फिजिकल स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आप सभी को बता दूं कि जो आपकी फिजिकल की डेट होगी लगभग 15 अगस्त के बाद जो आपके एडमिट कार्ड की जो प्रक्रिया है वो चालू हो जाएगी, क्योंकि 31 जुलाई लास्ट डेट है रिप्रेजेंटेशन की और लगभग 10 से 12 दिन के अंदर अंदर ही जितने बार निस्तारण होंगे, जो भी उसमें चेंजेस होंगे वो सभी हो जाएंगे और उसके तुरंत बाद आपके फिजिकल की जो प्रक्रिया होगी वो चालू हो जाएगी। इसीलिए आपके पास ज़्यादा समय भी नहीं बचा है और डेफिनेटली श्योर के 15 अगस्त के बाद आपके जो एडमिट कार्ड होंगे वो रिलीज़ कर दिए जाएंगे। जैसा कि मैं स्टार्टिंग से ही आप सभी को कह रहा हूँ कि लगभग 15 अगस्त के बाद आपके जो एडमिट कार्ड होंगे वो आ जाएंगे और डेफिनेटली आ जाएंगे। ये आप सभी ने देख लिया है, कंफर्म हो चुका है। एसएससी की तरफ से भी ये बोल दिया गया है और सीआरपीएफ की तरफ से बोल दिया गया है। सीआरपीएफ की तरफ से आपका फिजिकल करवाया जाएगा, यानी जो फिजिकल आपका करवाएगा वो सीआरपीएफ करवाएगा। सीआरपीएफ की वेबसाइट से ही जाके आप अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। और जैसा कि वहाँ पे बोला गया था कोई भी डाटा वगैरह अगर आपको चेंज करवाना है तो अभी जाके आप 31 जुलाई तक ये करवा लीजिए, सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पीईटी और पीएसटी टाइम में आपके डाटा में कोई भी चेंजेस नहीं किया जाएगा पीईटी और पीएसटी बोर्ड के द्वारा। ये सी आई सीआरपीएफ के एक नोटिस में क्लियर कर दिया गया था कि आपका कोई भी मिसमैच हो तो आप वहाँ के वहाँ जाकर बोर्ड जाके अपने चेंज करवा लीजिए। तो जो भी आपका रीजनल ऑफिस आता हो आप वहाँ पे जाके ये करेक्शन करवा सकते हैं ताकि आपको पीएसटी और पीईटी टाइम में कोई दिक्कत ना हो। और सबसे मेन बात यह कि अगर आपका कोई भी डॉक्यूमेंट्स अधूरा है तो अभी आप उसे कंप्लीट करवा लीजिए, क्योंकि बहुत जल्दी इसके जो एडमिट कार्ड होंगे वो जारी कर दिए जाएंगे और फिर आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो उम्मीद करता हूँ दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर एक लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों फिलहाल के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।